तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। आज हम जाने वाले हैं वो ही छोटे घास वाले जंगल में दोस्तों। हाँ दोस्तों, वही छोटे घास वाले जंगल जहाँ पे हमें बहुत सारे खिलौने मिलते हैं दोस्तों। घास तो छोटे हैं पर घास के अंदर बहुत सारे खिलौने मिल चुके हैं हमें। पहले देखो, मैंने बोला था यहाँ पे हमें बहुत सारे खिलौने मिल चुका था दोस्तों। देखो आज भी आए तो देखो, मुझे तो ऑलरेडी दो खिलौना दिख ही रहा है। तो चलो दोस्तों, दो खिलौना तो पहले दिख गया, बट हमें यहाँ पे बहुत सावधानी से काम लेना पड़ेगा दोस्तों। जंगल देखने से छोटा है पर जितना छोटा जंगल है उतना खतरा उसमें बनता ही है दोस्तों, क्योंकि ये जंगल देखो छोटा है फिर भी बहुत घना है। इस जंगल के नीचे अगर कुछ हो तो मुझे ऊपर से नहीं दिखाई देगा, इस वजह से बोल रहा हूँ कि जंगल के अंदर बहुत खतरा होता है दोस्तों। मुझे हाथ अचानक जाके उसे पकड़ के बाहर ले, लेना है दोस्तों। तो चलो काउंट करते हैं, एक दो तीन काउंट करते ही उसे बाहर निकाल लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों एक दो तीन, दोस्तों एक निकाल लिए। तो चलो दोस्तों इसे साइड में रखते हैं और दूसरे को भी वैसे ही निकालने हैं काउंट करते ही। एक दो तीन, दोस्तों तीन काउंट करते ही हम दो खिलौना बाहर निकाल लिए। देख लेते हैं अब ये कौन सा कौन सा खिलौना है। अरे दोस्तों ये तो मैंने नोटिस ही नहीं किया था। ये देखो, ये तो बिल्कुल खाली खाली लग रहा है। अरे पीछे भी तो खाली लग, अरे भाई इसका तो व्हील गायब है, इसका तीन व्हील गायब है। ये देखो सामने तो दो होता है और पीछे भी दो होता है, पीछे एक लगा हुआ है, एक गायब है। देखो दोस्तों ये ट्रेन इंजन है बट इसका तीन व्हील गायब है। दोस्तों हमें एक शानदार सा ट्रेन इंजन मिल चुका है बट इसका व्हील के बिना तो किसी काम का नहीं है। बट इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है दोस्तों। इसे साइड में रखते हैं। अब देखते हैं ये दूसरा वाला खिलौना, ये कौन सा खिलौना है दोस्तों। ये तो एक tractor है। ये देखो लिखा हुआ है मिनी tractor, मिनी tractor लिखा हुआ है। tractor तो देखने में बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। इसमें एक ड्राइवर, ड्राइवर तो है बट यहाँ पे मुझे एक होल दिख रहा है। इस होल में क्या है, इसमें क्या कुछ था पता नहीं, पर देखने तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। इसमें तो कोई खड़ा भी या टूटा फूटा कुछ ही नहीं दिख रहा है दोस्तों। तो चलो हमें तो एक अच्छा वाला खिलौना मिल चुका है और एक टूटा हुआ खिलौना मिल चुका है दोस्तों। दोनों को हम साइड में रख देते हैं और ढूंढते हैं घास के अंदर हमें और क्या खिलौना मिलते हैं दोस्तों। तो चलो हमें बहुत ध्यान से ढूंढना होगा घास के अंदर, थोड़ा हटा हटा के देख लेते हैं दोस्तों। देखो ये कांटे, देखो दोस्तों ये कांटे हमारे पीछा नहीं छोड़ता। जिस भी जंगल में जाते हूँ बस कांटे ही कांटे दिखाई देते हैं। जंगल देखो कितना छोटा छोटा है पर जंगल के अंदर बहुत सारे खिलौने होते हैं दोस्तों। तो बहुत ध्यान से हमें घास को हटाना है। अरे देखो वहां पे तो कुछ दिखा है हमें। अरे दो दो खिलौना, अरे एक साथ तो आज दो दो खिलौना मिल रहा है हमें। ये देखो यहाँ पे, अरे अंदर तो हाथ नहीं डाल पाएंगे, हमें अचानक उठाना होगा। तो चलो दोस्तों फिर भी काउंट कर लेते हैं एक बार, एक दो तीन। दोस्तों तीन काउंट करते ही हम उठा लिए, तो इसे भी हम एक दो तीन काउंट करते ही उठा लेंगे। एक दो तीन, दोस्तों तीन काउंट करते ही हम उठा लिए। देख लो दोस्तों ये कौन सा कौन सा खिलौना है। पहले मिला है ये, ये देखो लिखा हुआ है oil tanker ट्रक। ये तो मुझे किसी एंगल से ट्रक नहीं दिख रहा है।
दोस्तों ये ट्रक नहीं है, ये टैंकर है दोस्तों, ये किसी ट्रक का ही टैंकर होगा जो कि खुला हुआ है। तो चलो दोस्तों शायद हमें इसका ट्रक मिल जाए, क्या पता। अभी तो हमें सिर्फ टैंकर मिला है। और ये देखो, ये तो cng auto rickshaw है। cng auto rickshaw का कंडीशन तो देखने, अरे देखने से ही क्या, देखो दोस्तों इसका व्हील नहीं है यहाँ पे। दोस्तों हमें व्हील के बिना मिला है auto rickshaw. तो चलो दोस्तों auto rickshaw का एक भी व्हील नहीं है तो इसे भी यहाँ पे रखते हैं। चलो इन दोनों को यहीं पे छोड़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमें और क्या खिलौने मिलते हैं। दोस्तों सामने हमें दो खिलौना मिला था, वहाँ पर छोड़ के आए, और दो खिलौना हमें यहाँ पे मिला है, उसे भी यहाँ पे छोड़ देते हैं। तो चलो दोस्तों और सर्च कर लेते हैं घास के अंदर और कुछ है क्या। यहीं पे तो मुझे और कुछ नहीं दिख रहा है घास के अंदर। देखो यहाँ पे तो बिल्कुल खाली है। तो चलो ध्यान से ढूंढना होगा दोस्तों, ध्यान से ढूंढेंगे तो बहुत सारे खिलौने मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि ये जंगल हमें बहुत सारे खिलौने दिए हैं अभी तक। तो देखो दोस्तों आज तो जंगल बिल्कुल खाली खाली लग रहा है, क्योंकि हम चलते चलते ही बहुत सारे खिलौने मिलते थे हमें, पर आज तो नहीं दिख रहा है। देखो दोस्तों आज तो कांटे दिख रहा है। तो चलो ध्यान से ढूंढना होगा, मिलेगा तो ज़रूर मिलेगा। तो चलो देख लो यहाँ पे भी कुछ नहीं है। अब वो देखो दोस्तों, मैंने बोला था ध्यान से ढूंढने पर कुछ ना कुछ मिलेगा। ये देखो दोस्तों मिल चुका है हमें और एक खिलौना। ये कौन सा खिलौना है देखना पड़ेगा दोस्तों। देखो दोस्तों ये तो देखने पर ही ट्रक लग रहा है मुझे। ये देखो लिखा भी हुआ है ट्रक। दोस्तों हमें एक ट्रक मिल चुका। ओ दोस्तों ये ट्रक तो है, पर मुझे लग रहा है ये वो oil tanker वाला ट्रक है दोस्तों, क्योंकि इसका कलर देखो, सामने का सामने का कलर देख के ही मुझे लग रहा था कि ये oil tanker का ही ट्रक होगा। हाँ दोस्तों ये शायद oil tanker का ही ट्रक है, पर इसका पीछे का व्हील नहीं है एक भी। दोस्तों ये तो बिल्कुल बिल्कुल खाली वाला ट्रक है। जो भी मिला है दोस्तों यहीं पे छोड़ेंगे हम, बाद में हम एक साथ सब कुछ ले लेंगे। तो अब, अब हम यहाँ पे इसे छोड़ के आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और क्या खिलौने मिलते हैं दोस्तों। तो चलो आगे बढ़ो हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर कर वीडियो को लाइक करके। दोस्तों आप लोग वीडियो तो देखते हो बट लाइक नहीं करते हो, प्लीज़ लाइक कर देना दोस्तों। आप लाइक करते हो तो हमें बहुत बढ़िया लगता है, वीडियो करने का और मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। यहाँ पे तो हमें आज कुछ नहीं दिख रहा है, यहाँ पे हमेशा कुछ ना कुछ खिलौना हमें मिलता ही था, तो आज यहाँ पे खिलौना नहीं दिखा तो छोड़ते हैं आगे। अरे देखो आगे बोलते ही यार, अरे भाई, अरे वहाँ पे कुछ है, ये देखो यहाँ पे भी कुछ है, वहाँ पे भी कुछ है। तो चलो देखते हैं ये कौन सा खिलौना है, पहले देख लेते हैं दोस्तों। ये तो मुझे एक्सक्यूवेटर लग रहा है। हाँ दोस्तों ये तो एक्सक्यूवेटर है, पर इसका सामने का व्हील नहीं यार, ये तो घूमता है।
देखो दोस्तों ये तो घूमता है पर इसका सामने का व्हील नहीं है। तो चलो चलो दोस्तों इसका व्हील अगर मिले तो हम attachment कर देंगे, ये बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में ला देंगे हम। तो चलो इसे यहीं पे छोड़ते हैं और वहाँ पे हमें एक कलेक्टिंग बाकेट की तरफ कुछ दिख रहा है। तो चलो एक बार पहले ये जंगल अच्छी तरह से देख लेते हैं। यहाँ पे तो और कुछ नहीं दिख रहा है। तो चलो कलेक्टिंग बाकेट को ही देखते। अरे कलेक्टिंग बाकेट की, अरे भाई कलेक्टिंग की, कलेक्टिंग बाकेट के पास देखो दो दो खिलौना। वाह आज तो बहुत बढ़िया गया, खिलौना ढूंढना तो हमें बहुत ही बढ़िया गया। देखो दोस्तों अरे इसका भी, अरे यहाँ पे तीन व्हील लगा हुआ है और तीन व्हील गायब है दोस्तों। ट्रॉली वाला tractor तो मिला ही है बट इसका तीन व्हील गायब है, सामने का दो पीछे का एक। तो चलो इसे हम साइड में रखते हैं और देखते हैं वो कौन सा खिलौना है। देखो दोस्तों ये तो हमें रोड रोलर मिला है, ये तो रोड रोलर है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, इसका रोलर देखकर ही पता चलता है रोड रोलर है दोस्तों। तो चलो बढ़िया कंडीशन में रोड रोलर तो मिला है बट इसका पीछे का व्हील गायब है। तो जो भी हो हमें अगर व्हील मिले तो हम attachment ज़रूर करेंगे दोस्तों। अब बाकेट को देख, अरे बाकेट में तो कुछ है। हाँ दोस्तों बाकेट के अंदर तो हमें कुछ दिख रहा है बाहर से ही। तो चलो बाकेट, अरे भाई साहब देखो हमारा सब व्हील बाकेट के अंदर ही है। वाह ये तो बढ़िया एक गुड न्यूज़ है, हमें सब व्हील मिल चुका है। तो हम हमारा खिलौना अब जोड़ पाएंगे। तो हमारा खिलौना जोड़ने के लिए हमें थोड़ा मदद कीजिए। जो भी दोस्त हमारे चैनल में नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें दोस्तों। तो चलो बाकेट के अंदर खिलौना लोड कर लेते हैं। ये दो खिलौना पहले हम लोड करेंगे। तो चलो बाकेट को उठाने से पहले एक बार जंगल को और एक बार ध्यान से देख लेते हैं क्या। अरे हाँ दोस्तों देखो ध्यान से ढूंढने पर ही और एक खिलौना दिख गया हमें। ये देखो ये कौन सा खिलौना है? अरे ये तो ट्रक है दोस्तों। अरे वाह दोस्तों हमें एक ट्रक मिल चुका है। देखो एक बढ़िया कंडीशन में एक ट्रक मिला है दोस्तों। इसमें तो कोई खराबी नहीं दिख रहा है, मुझे कोई खराबी नहीं दिख रहा है, प्रॉब्लम फ्री हमें एक ट्रक मिला है दोस्तों। देखो pink green orange black white colour combination में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। चलो इसे भी हम पॉकेट के अंदर ले लेते हैं, ज़्यादा देरी नहीं करते हुए। तो चलो हमारा रखा हुआ सभी खिलौना हम अब ये देखो यहाँ पे हम एक्सक्यूवेटर को छोड़े थे, एक्सक्यूवेटर को उठा लेते हैं बाकेट के अंदर। तो चलो बाकेट के अंदर ले लिया। तो चलो और आगे बढ़ते हैं। हम oil tanker ट्रक को कहाँ पे रखे थे? यहाँ पे कहीं पे रखा। हाँ दोस्तों ये देखो यहाँ पे हम छोड़े थे। तो चलो बाकेट में ले लेते हैं, बाकेट में ले लिए। और दो खिलौना हमने यहीं पे कहीं पे, हाँ दोस्तों ये देखो यहाँ पे छोड़े थे। ये देखो auto rickshaw को उठाया और ये टैंकर को उठाया। अब और आगे बढ़ते हैं और आगे दो खिलौना रखे थे, एक ट्रेन इंजन था और एक tractor था। तो ये देखो दोस्तों मिल गया।
मिल गया दोस्तों, हमारा सभी खिलौना हमें मिल गया। तो चलो दोस्तों देख लो, हमारा बाकेट बिल्कुल फुल हो गया। बाकेट में और कुछ लेने का कोई जगह ही नहीं बचा है। तो दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। जो भी दोस्त हमारे वीडियो नए देख रहे हो प्लीज़ सब्सक्राइब करें प्लीज़, और वीडियो को लाइक कर कर ही जाए दोस्तों। आप लोगों के लिए ऐसे मज़ेदार वीडियो हर रोज़ लाते हैं हम। तो चलो दोस्तों हम अब attachment करने के लिए चलते हैं, आगे बढ़ते हैं किसी सब जगह पे, तो मिलेंगे attachment में। तब तक के लिए बाय दोस्तों, बाय। तो चलो दोस्तों देखो हम घर भी पहुंच गए। अब attachment करेंगे और आप लोगों को सिखाएंगे कैसे attachment करना है दोस्तों। हम हर रोज़ किसी ना किसी टूटे फूटे खिलौनों को attachment करके आप लोगों को दिखाते हैं। हमारे attachment देख के आप लोग बहुत कुछ सीख चुके होंगे। जो भी दोस्त हमारे वीडियो बहुत दिन से फॉलो करते हैं वो तो ऑलरेडी सीख चुके होंगे, और सिखाएंगे दोस्तों, और जो जो खिलौना मिलेगा सब कुछ attachment करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलो ज़्यादा देरी नहीं करते हुए फटाफट सब खिलौना बाहर निकाल लेते हैं बाकेट के अंदर से। तो चलो देखते हैं आज हमें क्या क्या व्हील्स मिलते हैं बाकेट के अंदर attachment करने के लिए। तो चलो फटाफट बाकेट को खाली करते हैं। बाकेट हमने खाली कर दिए। ये देखो दोस्तों बाकेट खाली हो गए। तो चलो बाकेट खाली कर दिए तो बाकेट को ऐसे रख देंगे, इससे हमें व्हील निकालने में आसानी होगा और आप लोगों को दिखाने में भी आसानी होगा। तो चलो पहले हम कौन सा खिलौना अटैच करेंगे दोस्तों, पहले हम attachment करते हैं ये रोड रोलर को। दोस्तों आज हम पहले ही attachment करेंगे रोड रोलर को। रोड रोलर attachment करने के लिए हमें इसका पीछे का व्हील लगाना है, तो व्हील ढूंढना पड़ेगा। तो व्हील इसका कहाँ पे है, तो चलो दोस्तों व्हील ढूंढते हैं पहले। तो चलो बाकेट में ढूंढते हैं इसका व्हील। तो बाकेट को थोड़ा पास ले लेते हैं दोस्तों। देखो तो हमें इसका व्हील ढूंढना है, इसमें से इसका व्हील मुझे तो ये दो लग रहा है इसका व्हील। तो दोस्तों देखो हमें इसका व्हील शायद मिल चुका है, यही होगा क्योंकि यही रोड रोलर का पीछे का व्हील तो बहुत बड़ा होता है दोस्तों, यही सबसे बड़ा है और बाकी सब तो छोटा छोटा व्हील ही है। तो चलो फटाफट हम अटैच करते हैं दोस्तों। attachment करने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों, ये देखो व्हील में एक होल दिया हुआ है और ये रॉड है। इस रॉड में जस्ट हमें ये होल को डाल देना है दोस्तों, जिससे कि अटैच हो जाएगा। ऑलरेडी हम एक होल में डाल दिए और दूसरे होल में अब हमें डालना है। तो चलो देखो दोस्तों हमने attachment कर भी दिए। तो चलो दोस्तों ज़्यादा देरी नहीं करते हुए आप लोगों को तो दिखा देते हैं। ये बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में हो गया, तो इसे हम साइड में रख देंगे। ये देखो रोड रोलर को हमने साइड में रख दिए। अब हमें अटैच करना है दोस्तों ये ट्रॉली वाला tractor. ट्रॉली वाला tractor का हमें तीन व्हील लगाना है। देखो दोस्तों इसका व्हील देख लो, ऐसा ही व्हील होगा आगे पीछे का। तो चलो ढूंढते हैं इसका व्हील कहाँ गया। ये तो मुझे तो एक मिल गया दोस्तों, दूसरा ये देखो और एक मिल गया, और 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 ये शायद, हाँ दोस्तों हमें तीन ही व्हील मिल गया है। तो चलो मिल गया है तो फटाफट attachment कर देंगे। ये देखो ये शायद पीछे का व्हील है, और पीछे का व्हील हमें छोटा वाला दिखा था। हाँ दोस्तों छोटा वाला ही है पीछे का व्हील। तो चलो फर्स्ट हम पीछे वाला व्हील ही लगाएंगे, एक व्हील लगाना है हमें। ये देखो पीछे वाला व्हील हमने अटैच कर भी दिए। और देखो दोस्तों ये है सामने का व्हील, तो सामने का व्हील हमें अटैच करना है। इस रॉड को जस्ट इस होल में डालना है। देखो दोस्तों कैसे डाल रहे हैं हम, ये देखो डाले तो निकल गए दूसरी साइड से। तो चलो इसमें हमें ये व्हील को अटैच कर देना है। सेम प्रोसेस है दोस्तों, ये देखो हमने अटैच भी कर दिए। तो चलो दोस्तों देखो ये ट्रॉली वाला tractor बिल्कुल रेडी हो गया। तो इसे हम ज़्यादा देरी नहीं करते हुए साइड में रख देते हैं, साइड में रख दिए। और अब किसकी बारी, अब हमारा auto rickshaw की बारी। auto rickshaw का हमें सभी व्हील अटैच करना है, तो auto rickshaw का व्हील ढूंढना है हमें। auto rickshaw का व्हील कौन सा होगा पता नहीं दोस्तों, तो ढूंढना तो पड़ेगा। ये व्हील क्या auto rickshaw का है? ये तो नहीं है। ये, ये तो बहुत बड़ा व्हील है, ये भी नहीं है दोस्तों। मुझे तो लग रहा है ये, ये और ये। हाँ दोस्तों मुझे लग रहा है ये तीन व्हील ही auto rickshaw का व्हील होगा, क्योंकि देखो दोस्तों सामने का एक छोटा व्हील है और दो सेम टू सेम व्हील है। तो चलो दोस्तों एक बार attachment करके ही देख लेते हैं कि ये इसका व्हील है कि नहीं। तो चलो सेम प्रोसेस से ही हमें व्हील को डालना है रॉड के अंदर। ये देखो इसमें एक छेद है, ये देखो यहाँ पे एक रॉड है, तो रॉड में डालना है हमें जस्ट ये व्हील को। ये देखो हमने डाल दिए, ये देखो दो व्हील रेडी हो गए, एकदम पीछे का व्हील लगाना हमारा कंप्लीट हो गया। ये देखो ये शायद सामने का ही व्हील है, क्योंकि बोल रहा हूँ दोस्तों ये देखो दो क्लिप दिया हुआ है इसमें, ये देखो इस साइड पे और इस साइड पे दो क्लिप है। तो चलो ये देखो दो होल है इसमें, तो हमें जस्ट इस होल में डालना है एक को। तो चलो होल में डालते हैं, ध्यान से डालना है दोस्तों। ये देखो डाल दिए, ये देखो कंप्लीट हो गया दोस्तों। ये देखो व्हील लगाना हमारा कंप्लीट हो गया। auto rickshaw को भी हमने बिल्कुल नया बना दिए। तो नया हो गया तो हमें इसे साइड में रख देंगे, साइड में रख दिए। और हमें अब क्या अटैच करना है, अब हमें अटैच करना है ये oil tanker ट्रक को। तो इसका ऑयल टैंक कहाँ पे है, ये देखो इसका ऑयल टैंक है दोस्तों। ये देखो ये oil tanker का मुझे लग रहा है पीछे का साइड है, क्योंकि पीछे ही स्टिकर लगा हुआ होता है। ये देखो oil tanker लिखा हुआ है इसमें। ये देखो चार क्लिप दिया हुआ है, ये देखो चार क्लिप है। ये जस्ट इस चार होल में जाके अटैच हो जाएगा दोस्तों। ये देख लो इसका ऊपर का साइड, अरे इसमें तो दो छेद दिया हुआ है, इसमें क्या लगेगा पता नहीं। पहले हम ये अटैच कर लेते हैं दोस्तों, इसको हम यहीं पे बैठाएंगे और प्रेस कर देंगे। ये देखो ये अटैच हो गया दोस्तों, ये देखो इसका लॉक के अंदर जाके अटैच हो गया। तो चलो दोस्तों ये तो कंप्लीट हो गया। तो मुझे ये देखो यहाँ पे दो छेद दिखा था, यहाँ पे दो छेद दिखा था, मुझे यहाँ पे तो इसके कलर का ही कुछ दिख रहा है, शायद इसी का पार्ट है दोस्तों। ये तो एक सीढ़ी है और oil tanker में तो सीढ़ी होता ही है। तो चलो दोस्तों इसको हम अटैच करके आप लोगों को दिखाते हैं कि हम अटैच कर पाते हैं कि नहीं। पहले हमें ये इसको ऊपर की तरफ रखना है और नीचे को एक साथ दो होल में डालना है, दो दो चार होल में, और जाके प्रेस कर देना है। देखो दोस्तों प्रेस करते ही अटैच हो गया। देखो दोस्तों ये कंप्लीट हो गया attachment. और ये देखो इसका हमें पीछे का दो व्हील लगाना ही है, यहाँ पे एक व्हील आएगा, यहाँ पे एक व्हील आएगा। तो चलो दोस्तों इसका व्हील कौन सा है ढूंढ लेते हैं। ये देखो ऐसा दिखेगा इसका व्हील, मुझे तो ये दो ही दिख रहा है ऐसा व्हील। वो व्हील देखो इसका कलर का जैसा ही है, तो मुझे तो यही व्हील सेम टू सेम लग रहा है, वो नहीं। तो चलो इन दोनों को हम व्हील की लॉक के ऊपर रख देते हैं और हल्के हाथों से प्रेस करते हैं। ये देखो प्रेस करते ही अटैच हो गया। और इसे भी सेम तरीके से बैठाना है और जस्ट प्रेस कर देना है। दोस्तों देखो प्रेस करते ही ये घूम रहा है, ये बिल्कुल अटैच कंप्लीट हो गया दोस्तों। ये देखो हमने oil tanker बिल्कुल नया बना दिया, तो नया हो गया तो इसे भी साइड में रख देंगे, साइड में रख दिए दोस्तों। और अब किसकी बारी, और अब हमारा एक्सक्यूवेटर की बारी। एक्सक्यूवेटर का क्या प्रॉब्लम था, सामने का व्हील नहीं था, इसका व्हील तो मुझे ये वाला ही लग रहा है, तो ये वाला व्हील है तो हम इसे attachment कर देते हैं दोस्तों। ये देखो इसमें एक छेद है, इस छेद में हमें जस्ट इस रॉड को डालना है। रॉड को डालते ही दूसरे साइड से निकालना है हमें। ये देखो ये दूसरे साइड से निकल गए, तो दूसरे साइड से निकल गए तो इसमें भी हमें इस व्हील को डाल देना है। देखो दोस्तों हम कैसे डाल रहे हैं, देखो हमारा attachment कंप्लीट हो गया। ये एक्सक्यूवेटर हमने बिल्कुल नया बना दिया दोस्तों, ये भी नया हो गया, तो इसे भी हम साइड में रख देंगे, साइड में रख दिए। देखो हमारा पांच खिलौना रेडी हो गया। तो हमारा नेक्स्ट खिलौना है हमारा ट्रेन। इसका भी तीन व्हील गायब था, तो हमें बाकेट के अंदर और तीन व्हील ही दिख रहा है, यही होगा इसका व्हील। तो हम पहले एक काम करते हैं, इसका सामने का व्हील अटैच कर देते हैं। ये देखो हम यहाँ से ही देख पा रहे हैं उसका दूसरे वाला छेद, यहाँ से हम उलटेंगे और देखो ये है इसका सामने का व्हील, क्योंकि छोटा वाला है। वो सामने रॉड डाला था जो व्हील के साथ ही, वो भी छोटा ही था दोस्तों। तो चलो हम कैसे अटैच करते हैं आप लोग देख लीजिए। ये देखो हमने attachment भी कर दिए। ओ नो दोस्तों यहाँ से खुल गया इसका व्हील। तो चलो दोस्तों यहाँ से खुल गया तो हम फिर से अटैच कर देंगे। देखो दोस्तों हमने अटैच कर भी दिए। तो चलो इसका पीछे का व्हील अब अटैच कर देते हैं दोस्तों। ये देखो इसका पीछे का व्हील सेम तरीके से ही हमें attachment करना है। ये देखो, ये देखो हमने attachment भी कर दिए। ये ट्रेन इंजन भी बिल्कुल नया हो गया, तो इसे भी हम साइड में रख देंगे। हम टोटल सिक्स खिलौना attachment कर दिया और हमारा बचा हुआ है आखिरी दो खिलौना, जो कि है एक ट्रक और है हमारा ये मिनी tractor. तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रहा था देखो दोस्तों, लेकिन बाकेट में मुझे दो दो कुछ दिख रहा है। एक दिख रहा है ये ट्रक का कलर का और एक दिख रहा है ये tractor का कलर का। मुझे tractor में एक छेद दिखा था, शायद ये साइलेंसर लग रहा है मुझे, ये साइलेंसर tractor का ही है दोस्तों, देख लो।
ये देखो ये अटैच हो गया दोस्तों। ये साइलेंसर tractor का था, ये tractor भी खुला हुआ था, हमने attachment कर दिए। इसे भी हम साइड में रख देंगे, साइड में रख दिए। और ये कौन सा चीज़ है हमें पता नहीं, ये शायद ये लॉरी का ऊपर का लॉक है दोस्तों, ये ट्रक, इस ट्रक का ऊपर का लॉक है। हाँ दोस्तों ये ऊपर का ही लॉक होगा, क्योंकि ऐसा कुछ मैंने पहले भी देखा था दोस्तों। तो देखो ये लॉक हमने लगा दिए और ये देखो यहाँ पे हमें दूसरा लॉक को भी लगाना है। तो चलो दोस्तों दूसरा लॉक को भी लगा दिए। ये देखो ये लॉक कंप्लीट हो गया। तो देखो अब ट्रक बढ़िया लग रहा है दोस्तों। ये सामान ना निकाल जाए या सामान को रस्सी से बांधने के लिए ये लॉक दिया होता है दोस्तों। ये ट्रक तो हमें बहुत बढ़िया कंडीशन में ही मिला था, इसमें भी कोई खराबी नहीं था, इसे भी हम साइड में रख देंगे। तो देखो दोस्तों बाकेट भी खाली हो गया। और देखो हमारा खिलौना, देखो कितना सारा खिलौना मिला था, वो भी टूटा हुआ मिला था, हमने सब खिलौना जोड़ दिए। तो चलो एक बार काउंट कर लेते हैं हमें कितना खिलौना मिला था आज। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, टोटल आठ खिलौना मिला था। सब कुछ टूटा हुआ था, सब कुछ हमने जोड़ दिया। तो दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों, बाय बाय।